नमस्कार, Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज एनसीईआरटी पैटर्न के आधार पर क्लास दस के विज्ञान चैप्टर दो के बारे में अध्ययन करेंगे। जो चैप्टर का नाम है अम्ल क्षार एवं लवण। इसमें आज थ्योरी वाले प्रश्नों को अध्ययन करेंगे। उसके बाद एनसीईआरटी प्रश्न और अभ्यास वाले प्रश्नों को हल करेंगे। आज का पहला जो हेडिंग है, अम्ल। अम्ल क्या है? अम्ल वे पदार्थ हैं जो स्वाद में खट्टा होता है, उसे अम्ल कहते हैं। तो अम्ल की परिभाषा बहुत आसान है। वे पदार्थ जो स्वाद में खट्टा होता है, उसे अम्ल कहते हैं। और दूसरी परिभाषा एक वैज्ञानिक हैं जिनका नाम आरहीनियस आरहीनियस ने इनकी परिभाषा इस प्रकार दी है अम्ल का कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन धनायन माने एच के ऊपर प्लस देते हैं, उसे अम्ल कहते हैं। तो अम्ल में एक पहचान देखना है, जिसमें एच होता है तो समझ जाइएगा अम्ल है। हाइड्रोजन धनायन होते हैं तो अम्ल है। तो अम्ल की दो परिभाषा, पहली परिभाषा बहुत आसान, अम्ल वे पदार्थ जो स्वाद में खट्टा होता है उसे अम्ल कहते हैं। और वे पदार्थ जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन धनायन देते हैं उसे अम्ल कहते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल जो दिया गया है, सल्फ्यूरिक अम्ल है। सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र होता है H two S O four. यहाँ जो देखिए हाइड्रोजन है, इसलिए यह जो है खट्टा होगा क्योंकि इसमें हाइड्रोजन धनायन है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में एच सी एल, इसमें भी एच है तो यह भी आपको खट्टा होगा। नाइट्रिक अम्ल में भी एच एन ओ थ्री है, यहाँ पर भी एच आया, इसलिए भी खट्टा होगा। और एसिटिक अम्ल है जो C H three C double O H, जो एसिटिक अम्ल है यह भी बहुत खट्टा होगा क्योंकि इसमें भी एच है। तो यहाँ समझ में आ गया होगा, जिसमें हाइड्रोजन धनायन होते हैं उसी को अम्ल कहते हैं। और अम्ल की विशेषता क्या है? तो अम्ल की विशेषता जो है आपको निम्न है। पहला जो है अम्ल स्वाद में खट्टा होता है। दूसरा जो होता है यह नीले लिटमस पेपर को लाल करता है। जो नीला कागज़ रहेगा पेपर है उसी को लाल कर देता है। और यह जो प्रोटॉन दाता होता है, ये प्रोटॉन देता है मतलब क्या, यह धन आयन बनाता है, इसलिए वह दाता होता है। और यह अम्ल जो होते हैं हाइड्रोजन धन आयन बनाते हैं, यह इसकी विशेषता है अम्ल की। तो अम्ल की विशेषता भी समझ में आ गया होगा कि अम्ल स्वाद में खट्टा है और ये नीला लिटमस पेपर को लाल कर देता है। प्रोटॉन दाता है और अम्ल जो है हाइड्रोजन धनायन देते हैं। तो अम्ल के बाद अब लोग अब क्षार की, क्षारक के बारे में अध्ययन करेंगे। क्षारक क्या है? तो क्षारक हैं वे पदार्थ जो स्वाद में तीखा होता है। अभी हम लोग खट्टा पढ़े हैं, अब तीखा आ गया। तो जहाँ खट्टा है तो अम्ल है, जो तीखा है वह क्षार है। तो वे पदार्थ जो स्वाद में तीखा होता है उसे क्षार कहते हैं। और आर्हेनियस के अनुसार अगर देखा जाए परिभाषा तो क्षारक वे पदार्थ होते हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोक्साइड ऋण आयन ऋण आयन माने ओ एच के ऊपर माइनस देते हैं, उसे क्षारक कहते हैं। अम्ल में एच के ऊपर प्लस था और क्षारक में ओ ओ एच के ऊपर माइनस है, जिसमें ओ एच है तो समझ जाएंगे वह क्षार है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल है सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड में एन ए ओ एच है, यहाँ ओ एच है, इसलिए यह बहुत तीखा है, क्योंकि ओ एच क्षारक में पाए जाते हैं इसलिए तीखा है। और यहाँ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र के ओ एच होता है, यहाँ पर भी ओ एच है इसलिए क्षारक है, बहुत खट्टा तीखा होगा। और barium hydroxide B A C B A O H का ट्वाइज है, यहाँ पर भी ओ एच है, ये भी बहुत तीखा होगा। और barium hydroxide C A O H का ट्वाइज यहाँ पर भी बहुत तीखा होगा। यहाँ पर ओ एच है इसलिए बहुत तीखा है, और जिसमें एच प्लस होता है वो क्या है, बहुत आपका खट्टा होगा। तो अम्ल और क्षारक के बारे में पूरा समझ में आ गया होगा। अब अगला जो हेडिंग है क्षारक की विशेषता। क्षारक की विशेषता क्या है? तो जैसे अम्ल की विशेषता याद करें किया जाएगा, एकदम उसी तरह क्षार का भी विशेषता याद किया जाएगा। यह स्वाद में तीखा होता है और उसमें क्या था, उसमें स्वाद में क्या था, खट्टा होता था, यह स्वाद में तीखा होता है। यह उसमें लाल लिटमस, यहाँ पर पहले नीला लिटमस पेपर था, अम्ल में नीला लिटमस पेपर को लाल करता है और क्षारक में जो है लाल लिटमस पेपर को नीला करता है। उल्टा है, बस उल्टा ध्यान देना है, मैंने इसमें लिटमस पेपर को उल्टा लेना है। और इसमें क्या प्रोटॉन ग्राही होता है, ग्राही मतलब आपको यह इलेक्ट्रॉन को लिया है, ग्रहण किया है, इसलिए ग्राही कहते हैं। ऋण आवेशित है इसलिए वो ग्राही है। और यह क्षार जो होते हैं हाइड्रोक्साइड ऋण आयन देता है।
हाइड्रोक्साइड ऋण आयन मतलब ओ एच के ऊपर माइनस देता है। कुछ क्षार त्वचा पर फफोले डाल देते हैं, अगर त्वचा पे गिर जाए तो फफोला पड़ जाता है। तो अम्ल और क्षारक आपको समझ में आ गया होगा। अगला जो है अम्ल तथा लवण तथा उदासीनीकरण अभिक्रिया। तो लवण तथा उदासीनीकरण अभिक्रिया बहुत ही आसान है। अभी हम लोग अम्ल और क्षार पढ़े हैं, अब वही अम्ल और क्षार को मिला दिया जाए तो हमारा लवण बन जाएगा और इस अभिक्रिया को ही उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। तो यहाँ परिभाषा है, अम्ल और क्षार को, अम्ल तथा क्षार की अभिक्रिया करने पर जो उत्पाद बनता उसी को क्या कहते हैं, लवण कहते हैं और इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। यहाँ भी समझ में आ गया होगा कि जब अम्ल और क्षार को मिलाते हैं तो लवण बनता है और इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। यहाँ एग्जाम्पल दिया गया है, इस एग्जाम्पल को भी आप लोग तैयार रखेंगे। जैसे यहाँ पर अम्ल और क्षार, अम्ल और क्षार को मिलाया गया है तो लवण तथा जल बना है और अम्ल का मतलब एन एस सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, क्षारक का मतलब एन ए ओ एच, गर्म किया गया तो लवण एन ए सी एल और यहाँ जल मतलब एच टू ओ आपको बना है। तो रिएक्शन को याद करिए, अम्ल क्षार को मिला तो लवण बना और जल बना। इसी अभिक्रिया को क्या कहेंगे, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। अगला जो है उदासीनीकरण ऊष्मा। उदासीनीकरण ऊष्मा भी बहुत आसान है। जो तनु विलयन में किसी अम्ल के एक ग्राम तुल्यांकी को किसी क्षारक के एक ग्राम तुल्यांकी द्वारा उदासीन करने में जितनी ऊष्मा उत्सर्जित होती है उसे उदासीनीकरण ऊष्मा कहते हैं। माने इसको जब उदासीनीकरण ऊष्मा प्राप्त करना रहता है तो उसमें आपको तनु विलयन में एक ग्राम तुल्यांकी को, एक ग्राम तुल्यांकी को किसी क्षारक को एक ग्राम तुल्यांकी द्वारा क्या करेंगे, उदासीन करने में जितनी ऊष्मा की आपकी आवश्यकता होती है उसी ऊष्मा को उदासीनीकरण ऊष्मा कहते हैं। यहाँ पे जो है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, जब बना है सोडियम क्लोराइड और जल, उसके साथ हमें ऊष्मा की आवश्यकता है, उस ऊष्मा की प्राप्त हुआ है जो तेरह दशमलव सात किलो कैलोरी ऊष्मा जो है प्राप्त हुआ है। इसी ऊष्मा को उदासीनीकरण ऊष्मा कहते हैं। अगला जो हेडिंग है सूचक, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है सूचक। सूचक वे पदार्थ होते हैं जो अम्लीय विलयन में एक रंग तथा क्षारीय विलयन में दूसरा रंग प्रकट होता है। तो अम्लीय में एक रंग होगा और क्षारीय में दूसरा रंग को आपको हो जाता है। माने अम्ली में एक रंग मतलब अम्ल में एक रंग रहेगा और क्षार में उसका क्या रहेगा, दूसरा रंग रहेगा। उसी को क्या कहते हैं, सूचक कहते हैं। तो सूचक वे पदार्थ होते हैं जो अम्ली में एक रंग और क्षारी में दूसरा रंग हो जाता है। और यहाँ सूचक जो दिया गया example methyl orange. Methyl orange क्या है, अम्ली में लाल होता है, क्षारी में क्या होता है, पीला होता है। मेथिल रेड अम्ली में लाल होता है और क्षारी में पीला होता है। लिटमस पेपर क्या होता है, अम्ली में लाल रहेगा और क्षारी में क्या रहेगा, नीला हो जाएगा। और फिनालफेथिन जो है वो आपको अम्ली में रंगहीन होगा और आपका और क्षार में जो होगा वो लाल में दिखाई देगा। तो आपको सूचक समझ में आ गया होगा। यहाँ सूचक के जो एग्जाम्पल हैं और यहाँ अम्ली का है और यहाँ पे इसके बगल में क्षारी है। यहाँ पे अम्ली में भी रंग दे दिया गया है और क्षारी में भी रंग के बारे में बता दिया गया है, इसे आप यह लोग याद कर लें। अगला जो हमारा हेडिंग है सूचक के प्रकार। सूचक कितने प्रकार के होते हैं, तो सूचक जो होते हैं निम्न प्रकार हैं। पहला जो है प्राकृतिक सूचक। अब प्राकृतिक सूचक नाम से ही पता चल जा रहा है कि ईश्वर का सूचक। प्राकृतिक मतलब ईश्वर की कृपा, ईश्वर के द्वारा सूचक। वे सूचक जो प्रकृति में पाए जाते हैं, ऐसे सूचक को प्राकृतिक सूचक कहते हैं। जैसे हल्दी का रंग, लाल पत्ती गोभी, ये सब किसका सूचक है, तो ये प्रा, प्राकृतिक सूचक है। तो प्राकृतिक सूचक वे सूचक जो प्रकृति में पाए जाते हैं उसे प्राकृतिक सूचक कहते हैं। अगला जो है संश्लेषित सूचक। संश्लेषित सूचक जो है यह मानव द्वारा प्रयोगशाला में बनाया गया है। वे सूचक जो मानव द्वारा प्रयोगशाला में बनाए जाते हैं ऐसे सूचक को संश्लेषित सूचक कहते हैं। जो प्रयोगशाला में बनता है, जो मानव ने बनाए, ऐसे सूचक को संश्लेषित सूचक कहते हैं। जैसे जो है मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज जो प्रयोगशाला में बनाया गया, मानव ने बनाया गया, इसलिए इसे संश्लेषित सूचक कहते हैं। दूसरा जो है फिनाफ्थेलिन है, ये भी जो आपको बनाया गया प्रयोगशाला में बनाया गया है और यह मानव द्वारा बनाया गया है, इसलिए इसे संश्लेषित सूचक कहते हैं। अगला जो है गंधयुक्त, गंधयुक्त सूचक। गंधयुक्त सूचक वे सूचक जिसमें गंध होती हैं, ऐसे सूचक को गंध सूचक कहते हैं। माने जिसमें गंध निकलता रहता है, जैसे हम लोग प्याज है, प्याज में गंध आता है, लौंग में भी गंध आता है और वैनिला में भी आपको गंध आता है, इसलिए जो है यह गंध युक्त सूचक होता है। ऐसे सूचक जिसमें गंध होती हैं उसे गंध सूचक कहते हैं। अगला जो है स्वरव्यापी सूचक।
कई सूचकों को एक दूसरे में मिलाकर ऐसे मिश्रण तैयार किए जा सकते हैं जो भिन्न भिन्न पीएच वाले रंग को प्रकट करते हैं, आपको सर्वव्यापी सूचक कहलाते हैं। जब कई सूचक को एक दूसरे से मिलाकर ऐसे मिश्रण तैयार किए जाते हैं जिनका जो पीएच का मान रहता है उनका अलग अलग प्रकट करते हैं, उसी को सर्वव्यापी सूचक कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है मेथिल रेड। मेथिल रेड सर्वव्यापी सूचक का उदाहरण है। अब अगला हेडिंग है लवण। लवण के प्रकार। लवण कितने प्रकार के हैं? तो लवण जो होते हैं निम्न प्रकार के होते हैं। पहला जो है समान लवण, वे लवण जिनमें विस्थापनी यच, यच के ऊपर प्लस या ओ एच के ऊपर माइनस नहीं होते हैं। बहुत आसान परिभाषा है, जिसमें एच के ऊपर प्लस और ओ एच के ऊपर माइनस दोनों नहीं होते हैं, ऐसे लवण को क्या कहेंगे? समान लवण कहते हैं। जिसमें एच भी नहीं रहेगा, एच के ऊपर प्लस और जिसमें ओ एच के ऊपर माइनस, ये दोनों उसमें पदार्थ में दिखाई नहीं देते हैं, ऐसे लवण को ही हम क्या कहते हैं? समान लवण। जैसे यहाँ पे N A C L, N A C L में एच है, एन ए सी एल में एच नहीं है, इसलिए समान लवण है। आपका के एन ओ थ्री में, इसमें भी एच नहीं है, ओ एच नहीं है, इसलिए आपका क्या है? समान लवण है। यहाँ भी K two S O four, K two S O four में जो देखेंगे इसमें भी एच के ऊपर प्लस या ओ एच के ऊपर माइनस नहीं है, इसलिए आपका क्या है? समान लवण है। अगला जो हेडिंग है अम्लीय लवण। अम्लीय लवण क्या है? वे लवण जिसमें हाइड्रोजन धनायन, केवल केवल हाइड्रोजन धनायन मतलब एच के ऊपर प्लस होते हैं, ऐसे लवण को ही क्या कहते हैं? अम्लीय लवण कहते हैं। जिसमें एच रहेगा, एच के ऊपर प्लस रहेगा, ऐसे लवण को हम लोग अम्लीय लवण कहते हैं। जैसे यहाँ लिखा है सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट में देखा जाए तो N A H C O three है, यहाँ पर क्या है? एच, एच है, इसलिए यह अम्ल है, अम्लीय लवण है। और सोडियम बाइकार्बोनेट है, यहाँ पर भी N A H S O four जो दिया गया है सोडियम बाई सल्फेट में, सोडियम बाई सल्फेट में तो देखें एन ए एच जो एच है इसमें धनायन है, इसलिए कौन सी है? अम्लीय लवण है। दूसरा जो हेडिंग है अगला, क्षारी, क्षारकीय लवण। वे लवण जिसमें हाइड्रा ऑक्साइड ऋण आयन होता है, ऐसे लवण को क्षारकीय लवण कहते हैं। जैसे मैग्नीशियम ऑक्सीक्लोराइड, यहाँ पर मैग्नीशियम ऑक्सीक्लोराइड में आपका एम जी ओ एच, इसमें ओ एच है, और जिंक ऑक्सीक्लोराइड, जिंक में भी आपका जेड एन ओ एच इसमें भी है, इसलिए जिसमें ओ एच रहता है जो क्षारकीय लवण कहलाता है। तो इसमें समझ में आ गया होगा कि ये आपका सधा जो समान लवण था, अम्लीय लवण है, क्षारकीय लवण है। अगला जो है मिश्रित लवण।
वे लवण जिनमें एक से अधिक प्रकार के धन आयन या ऋण आयन होते हैं, ऐसे लवण को मिश्रित लवण कहते हैं। जैसे sodium potassium sulphate. Sodium potassium sulphate जो है, इसमें आपका जो ऐसे जो लवण हैं जिनमें धनायन भी रहता है और ऋण आयन दोनों के गुण पाए जाते हैं, उसी को मिश्रित लवण कहते हैं। तो यहाँ जो एग्जाम्पल दिया गया है, sodium potassium sulphate N A K S O four, यहाँ जो धन आयन भी है और ऋण आयन भी है। विरंजक चूर्ण में C A O A C A O C A C L C L कोष्ठक बंद करके है, इसमें भी आपका धन आयन और ऋण आयन है, इसलिए जो मिश्रित लवण है। अगला जो है द्विक लवण। दो सरल लवणों के जलीय विलयन के वाष्पीकरण से प्राप्त लवण को द्विक लवण कहते हैं। दो सरल लवणों के जलीय विलयन के वाष्पीकरण से प्राप्त लवण को द्विक लवण कहते हैं। जैसे यहाँ पे फिटकरी है, फिटकरी को द्विक लवण में आते हैं। जैसे आपका पोटेशियम फिटकरी का सूत्र है K two S O four A L two कोष्टक में एस ओ फोर का होल थ्राइज इंटू चौबीस एच टू ओ, चौबीस एच टू ओ, इसमें मैंने पानी के अणु जो हैं चौबीस हैं। मोहर लवण जो होते हैं F E S O four कोष्टक में है आपका एन एच फोर का twice S O four six H two O, इसमें पानी की जो मात्रा है इसमें छः अणु हैं। तो यह जो लवण है द्विक लवण का उदाहरण है। संकर लवण, वे लवण जिनमें आयन अथवा उदासीन अणु किसी धात्विक धनायन के साथ उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं, ऐसे लवण को संकर लवण कहते हैं। जिसमें धनायन अथवा उदासीन अणु किसी धात्विक धनायन के साथ उपसहसंयोजक आपका बंध बनाते हैं, ऐसे लवण को संकर लवण कहते हैं। या दूसरा परिभाषा इस प्रकार है कि वे लवण जो अपनी पहचान को ठोस अवस्था तथा विलयन अवस्था में नहीं खोता है, ऐसे लवण को संकर लवण कहते हैं। पोटेशियम फेरोसाइनाइड, जिसका सूत्र है के फोर कोष्टक में एफ ई सी एन कोष्टक बंद सिक्स। ये पोटेशियम फेरोसाइनाइड जो है संकर लवण के उदाहरण हैं। सोडियम अर्जेनोटोसाइनाइड एन ए जी कोष्टक में एन ए सी एन का ट्वाइज है। यह जो भी है संकर लवण का उदाहरण है। तो आपको यहाँ पे जो लवण की परिभाषा दिया गया है समझ में आ गया होगा। इस परिभाषा को बढ़िया से अपने कॉपी में नोट कर लें और इसे तैयार रख लें, जिसे परीक्षा में हमेशा पूछा जाता है।
अगला जो है पीएच पद्धति, बहुत मोस्ट आईएमपी है, जिस पे क्वेश्चन न्यूमेरिकल मतलब सवाल पूछा जाता है। पीएच पद्धति या पीएच मान क्या है? तो किसी विलयन का पीएच मान 10 की वह ऋणात्मक घात है जो उस विलयन के हाइड्रोजन आयन सांद्रता को प्रकट करती हैं। तो यहाँ पे जो पीएच का मान होता है वह 10 के ऋणात्मक घात होता है। यहाँ देखिए 10 के पावर माइनस पीएच घात है, तो 10 के पावर माइनस पीएच दिया गया, तो इसका सूत्र होता है हाइड्रोजन धन आयन बराबर 10 के पावर माइनस पीएच, हाइड्रोजन धन आयन बराबर 10 के पावर माइनस पीएच। इसी सूत्र के सहायता से इसमें न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं। उस न्यूमेरिकल क्वेश्चन को हल करने के लिए इसी सूत्र का प्रयोग किया जाता है, जो बहुत ही आसान सूत्र है। अगला जो है पीएच के विशेष हैं कुछ बातें। यदि पीएच का मान सात से अगर कम होता है तो याद रखिए जब विलयन में आपका अगर पीएच का मान सात से कम है तो विलयन जो है अम्लीय होता है। पीएच का मान सात से कम है तो अम्लीय है, और यहाँ लिखा गया पीएच आपका दिखाया गया है कि वहाँ सात से कम है, इसलिए यह जो मान जो है पीएच होता है, अम्लीय होता है। दूसरा विशेष, यदि पीएच का मान सात से अधिक होते हैं तो वह विलयन क्या होते हैं, क्षारीय होता है। इसका मतलब पीएच का मान सात से जब बड़ा होगा तो वह अम्लीय नहीं क्षारीय कहलाएगा। यदि पीएच का मान सात हो तो विलयन क्या कहलाएगा, तो उदासीन कहलाएगा। न अम्लीय होता है न क्षारीय होता है जब पीएच का मान आपको सात रहेगा। इसलिए शुद्ध जल का पीएच मान जो होता है वह सात होता है, और जल जो होता है न खट्टा होता है न तीखा होता है, वह उदासीन होता है। इसलिए शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, तो सात होता है। बहुत मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है जो कई बार परीक्षा में बहुविकल्पी वाले प्रश्न में पूछा जाता है कि जल, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होगा। चार विकल्प दिए रहते हैं उसमें, उसमें से एक विकल्प सही होता है। तो याद रखिए कि शुद्ध जल का पीएच मान जो है आपका सात होता है। अगला जो है पीएच के मान के महत्व की विशेषताएं। इसके मान के महत्व की विशेषताएं क्या हैं, निम्न हैं। विलयन में हाइड्रोजन धनायन एच के ऊपर एच के ऊपर प्लस जो है सांद्रता बढ़ने पर पीएच का मान क्या होता है, घटता है। जब एच का मान प्लस जो दिया है बढ़ेगा तो पीएच का मान क्या होता है, घटता है। यदि विलयन का पीएच मान शून्य होता है तो विलयन जो होता है क्या होता है, अम्लीय होता है। ताप वृद्धि होने पर विलयन का पीएच मान क्या होता है, तो आपको ताप अगर बढ़ेगा तो पीएच के मान क्या होता है, घटता है। तो यह जो है विलयन के महत्व, पीएच के महत्व और विशेषता हैं। यह भाग जो है पाठ जो है अम्ल क्षार लवण के भाग नंबर एक है। इसके बाद भाग अभी दो आएगा और उसके बाद अभ्यास वाले प्रश्नों को एक एक प्रश्नों को हल करके आपको बढ़िया से समझाया जाएगा, जिससे परिभाषा बहुत आसान हो जाए। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करेंगे, जिससे आने वाले वीडियो आपके पास तुरंत प्राप्त हो जाए। नमस्कार।